यूपी में काबा से मशुहूर लोग गाई का निहा सिंग रचोर को यूपी पुलिस ने नोटस भेजा है निहा रचोर ने हाल ही में यूपी में काबा करके गीत गाया था इस तक गीत में निहा ने कानपूर देहाद पे हुए बुल्डोजर एक्शन और उसमें जलकर मरी माबेची को लेकर यूपी सरकार पर तंच कसा था पेस हमारी एक खाश रचोर यूपी में काबा गाकर सुर्खियों में आई लोग गीत गाई का निहा सिंग राठोर को कानपूर देहाद पुलिस ने नोटिस जारी कर दिया है नेहा ने कानपूर देहाद कांड में मा बेटी की जिन्दा चलकर मौत के बाद यूपी में काबा सीजन टू गाया था इसमें उन्होंने उस घटना का जिक्र करते हुए सरकार और प्रशासन पर निशाना साधा था इस नोटिस में नेहा से साथ सवालों का जवाब तीन दिनों के अंदर मांगा गया है पुलिस का दावा है कि नेहा की गीत से समाच का महौल बिगण रहा है दरसल कानपुर दिहाद जिले की मैथा ब्लॉक के मडोली गाउं में 13 परवरी को अतिक्रमण हटाने के दौरान मां और बेटी की जंदा जलकर मौत हो गई थी पुर्शासन की जलापरवाही पर बुल्डोजर पर सवाल उठने लगे थे कान के बाद ही निहा सिंग राठोर ने यूपी में काबा सीजन टू शीर्शक से गीत गाया एक मिनट नौ सेकंड के इस गीत में उन्होंने सरकार की बुल्डोजर नीती को कट घरे में खड़ा कर दिया अखिलेश यादव ने भी इस वीडियो को शेयर किया था नेहा इस से पहले भी अपने गीतों से यूपी सरकार को निशाने पर लेती रही है पुलिस ने नेहा सिंग राठाओर को 160 CRPC का नोटिस जारी करते वे जवाब मांगा है कि अगर नेहा सिंग राठाओर कानपुर दिहाद पुलिस की नोटिस का जवाब नहीं देंगी या पुलिस उनके जवाब से संतुष्ट नहीं होगी तो आगे की कारिवाई होगी अपलोड किया गया है जिससे समाज में वेमनस्तार एवं भेद्वाव की इस्तिति उत्पन हुई है इन शिकायतों के आधार पर प्रभारी नीच्छक अकबरपुर द्वारा उक्त महिला को 160 CRPC का नोटिस तामिल कराए गया है नोटिस का जवाब मिलने पर नियमनसार अगरिम विदी कारवाई की जाएगी नेहा राठोर इससे पहले भी यूपी में काब आगाने से काफी सुर्खिया वटोर चुकी है लेकिन तब नेहा को कोई नोटिस नहीं मिला था लेकिन अब देखना ये होगा कि नेहा पुलिस के द्वारा भेजी गई एस नोटिस का अखिरकार जवाब क्या देती है ब्यूरो रिपोर्ट भारस समचा